Aslam o alaikum viewers, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे Steam Roast जो कि बहुत टेस्टी बनता है और बहुत मज़े का बनता है। तो आपने जो वीडियो है वो फुल वॉच करनी है ताकि आपका कोई इंग्रेडिएंट मिस ना हो। बिल्कुल बाज़ार जैसा Steam Roast बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बाउल ले लेंगे और उसके अंदर हम ऐड कर देंगे वन पाव दही। दही के अंदर हम ऐड कर रहे हैं लहसुन अदरक का पेस्ट थ्री टेबल स्पून। भर भर कर मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे one tablespoon red chilli powder, one and half tablespoon garam masala और इसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं चाट मसाला वन टेबल स्पून और हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं सॉल्ट वन टेबल स्पून। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे chilli flakes one and half tablespoon. ये सारी जो मैरिनेशन हम तैयार कर रहे हैं ये नॉर्मल है। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो थोड़े स्पाइसेस जो हैं वो बढ़ा लें। मिक्स करेंगे अच्छे से ताकि जो सारे स्पाइसेस हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे सोया सॉस। सोया सॉस हम इसके अंदर ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे विनेगर यानी सिरका। सिरका हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं थ्री टेबल स्पून। अगर किसी के पास विनेगर नहीं है तो वो लेमन का रस जो होता है वो भी ऐड कर सकता है। मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक मुर्गी ले लेंगे। फुल मुर्गी ली है, इसको अच्छी तरह से साफ़ करके इसको इस तरह से कट लगा लिए हैं ताकि सारी जो मैरिनेशन हमने तैयार की है वो कट्स के अंदर अच्छे से चले जाए और अच्छे से इसकी जो मैरिनेशन है वो हो। इस तरह से फोर्क से भी आप इस तरह से इसको निशान लगाएं ताकि अच्छे से इसके अंदर जो मैरिनेशन है वो चली जाए। इस तरह से इसके अंदर डिप करेंगे और अच्छे से हाथों की मदद से कट्स के अंदर सारी जो मैरिनेशन है वो लगाएंगे ताकि अच्छे से इसकी जो मैरिनेशन है वो हो। अभी हम इसको रख देंगे फुल नाइट फ्रिज के अंदर, इसको कवर करके इस तरह से हम इसको कवर करेंगे। अगर आप लोगों के पास ऐसी शीट नहीं है तो आप किसी भी प्लेट से कवर करके रख सकते हैं। जितनी ज़्यादा देर आप इसकी मैरिनेशन करेंगे, जितनी देर ज़्यादा रखेंगे, उतना ही ये टेस्टी जो Roast है वो बनकर रेडी होगा। तो अभी हमारी जो chicken की मैरिनेशन हो गई है तो ऑयल लेंगे और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें से स्मेल ना आए। इस तरह से पहले फ्राई करने का मेन मकसद यही है कि chicken में से जो स्मेल आती है वो ख़त्म हो जाती है। एक साइड से फ्राई करेंगे, साइड चेंज कर देंगे, फ्राई करेंगे ताकि स्मेल जो है वो अच्छे से चले जाए। साइड से इस तरह से फ्राई करेंगे, तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि chicken में से अच्छे से पानी खुश्क नहीं हो जाता। अभी हम अच्छी तरह से साइडों से इस तरह करके इसको अच्छी तरह से पानी को खुश्क करेंगे और अच्छे से इसको पकाएंगे ताकि इसकी जो सारी स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। अभी हम इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं। तो अभी हम इसको स्टीम करेंगे क्योंकि हमारा जो chicken है वो अच्छे से अभी पका नहीं है।
बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही टेस्टी Steam Roast बनकर तैयार होता है। ज़रूर recipe को ट्राई करिएगा और ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको घर में से ही मिल जाते हैं तकरीबन। एक पतीला लेंगे और उसके अंदर पानी ऐड करेंगे और इस तरह से स्टैंड रख देंगे।
और इसके ऊपर सारा जो हमारा chicken है वो हम इसके ऊपर रखेंगे और इसको कवर करके रख देंगे आधे घंटे के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर। अभी हमारा जो chicken है वो अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है, तो अभी हम इसको निकाल लेते हैं।
तो अभी हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। एहतियात से निकालिएगा, यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म होता है।
इसको निकालने के बाद सारा जो मैरिनेशन बच गई थी उसके अंदर दोबारा से कोट करेंगे और इसको स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर आपका अगर नमक जो है वो कम है तो मैरिनेशन के अंदर आप नमक को ऐड करें और इसको स्टीम करने के लिए छोड़ दें। तब तक इसको स्टीम करें जब तक कि पानी इसमें से खुश्क नहीं हो जाता। लो फ्लेम पर आप इसको कवर करके रखें। तो यमी सा Steam Roast हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो अभी आपको दिखाते हैं इसकी फ़ाइनल लुक। तो ये देखें, मज़े का Steam Roast बहुत टेस्टी था। ज़रूर ट्राई करिएगा recipe. तो अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। और अगर आपको शामी कबाब, रेशा कबाब या गोला कबाब अगर आपको इनकी recipe चाहिए तो वो भी मेरे चैनल पर है, उसकी recipe भी आप जाकर देख सकते हैं। तो अभी हम आपको इसको तोड़ कर भी दिखाएंगे कि ये अंदर से कितना टेंडर, कितना जूसी और बहुत ही टेस्टी बना था। तो साथ रहिएगा। तो चलें इसको अभी हम तोड़ते हैं और आपको टेस्ट करके बताते हैं ये कितना मज़े का बना था। ये देखिए कितने अच्छे से आसानी से टूट रहा है और आपको दोबारा से इस तरह से आपको तोड़ कर दिखाते हैं। ये देखिए बहुत टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं आपसे एक और अच्छी सी recipe के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।